Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं आज का दिन दिखाने के लिए। एक और सुबह परमेश्वर ने हम सबको दिखाई है। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज का संदेश जो है वो यूहन्ना पंद्रह अध्याय और उसके दूसरे पद पर है। इस वचन का भेद क्या है, इसमें क्या बात छिपी हुई है, वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो इसलिए गुजारिश करता हूँ कि पूरा संदेश सुनिए कि यूहन्ना पंद्रह अध्याय हम सबके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसमें परमेश्वर की वो बातें हैं जो हमारे जीवन में होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी अध्याय में प्रभु यीशु मसीह ने कहा तेरह पद में कि इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपने प्राण को दे दे। अपनी कुर्बानी के बारे में, अपने बलिदान के बारे में प्रभु यीशु मसीह यहाँ जिक्र कर रहे हैं। और आरंभ से अगर हम इस वचन को पढ़ें तो वहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है। जो डाली मुझ में है और नहीं फलती उसको वो काट डालता है, और जो फलती है उसे वो छांटता है ताकि और फले। तो ये महत्वपूर्ण शिक्षा है आज के वचन की। इसको समझना हर एक मसीह के लिए बहुत ज़रूरी है। Praise the Lord. तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वचन के लिए। लेकिन वचन में जाने से पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्रतिदिन की तरह मैं आपको देना चाहता हूं। सबसे पहले ट्रू पल्स का वो सवाल जो मैं प्रतिदिन आपको देता हूं। आज का सवाल है कि कनान देश में ले जाने के लिए परमेश्वर ने इजरायलियों को बुलाया, लेकिन कोई इस लायक नहीं निकला। वो दो व्यक्ति कौन हैं जिनके लिए परमेश्वर ने वायदा किया कि ये दोनों ही कनान देश में जाएंगे? वो कौन है? अगर आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि वो दो लोग कौन हैं। अगर नहीं जानते तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है आज के वीडियो का, उसे क्लिक कीजिए और जान लीजिए पंद्रह सेकंड में वो दो व्यक्ति कौन है। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। और मेरे लिए और मेरे भाई, मेरे दोस्त मनोज मैथ्यूज के लिए प्रार्थना कीजिए, क्योंकि हम लोग गुमला जा रहे हैं। तेईस तेईस तारीख को हमारी ट्रेन है, वहाँ यहाँ से हम निकलेंगे। चौबीस, पच्चीस और छब्बीस को हमारे तीन दिन की वहाँ पर मीटिंग है और नौ बजे से तीन, साढ़े तीन बजे तक। तो आप वहाँ पर ज़रूर, अगर वहाँ आसपास आप रहते हैं तो ज़रूर वहाँ पर आइएगा। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो मैं आपको इनवाइट करता हूँ कि वहाँ ज़रूर आइए, मैं आप सबसे ज़रूर मिलूँगा। Praise the Lord. लेकिन प्रार्थना करना ना छोड़ें मेरे और मेरे भाई मनोज मैथ्यूज़ के लिए। Praise the Lord. दूसरी बात यह है कि हमारा जो प्रेयर सेंटर है, word of truth prayer centre Punjab में, दोनों बहनों के नंबर आपको दे रहा हूँ। आप इनसे फ़ोन करके प्रार्थना करवाइए और परमेश्वर के अद्भुत कामों को अपने जीवन में देखिए। बहुत सारी गवाही आ रही है यहाँ से, मैं वो बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Praise the Lord. तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूँगा। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज के सुबह के लिए जो तूने दिखाई है। प्रार्थना करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा, मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियाँ, दुख, तकलीफें, क्लेश, लड़ाई झगड़े, तफरके, मन मुटाव, नशा, बांझपन, कर्जे हर एक के घर से दूर कर दे प्रभु, ताकि प्रभु तेरे बच्चे गवाही दे सके कि प्रभु यीशु मसीह ने हमारे जीवन में अद्भुत काम किया है। यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. Delhi में एक बहन है जिनका नाम है राजरानी। उन्होंने कल मुझे वॉइस मैसेज भेजकर एक गवाही दी कि उनके पड़ोस में एक व्यक्ति हैं जो वो खो गए थे, चले गए थे कहीं पर। तो मैंने, जैसे मैंने आज प्रार्थना की है, मैं हमेशा प्रार्थना करता हूँ, आज नहीं की मैंने वो प्रार्थना, लेकिन मैं हमेशा प्रार्थना करता हूँ कि जो लोग घर से चले गए हैं, रूठ के चले गए हैं या वैसे ही खो गए हैं, प्रभु तू उनको वापस लेकर आ। तो इस बात पर बहन ने, राजरानी ने अपने हाथों को उठाकर परमेश्वर से उस प्रार्थना को सुनने के लिए कहा और उस भाई को वापस लाने के लिए कहा, और वो भाई वापस आ गए हैं। तो ये गवाही आई है बहन की तरफ से। तो और भी बहुत सारी गवाहियाँ जिनको आगे चलकर मैं शेयर करता रहूँगा और वीडियो भी आपको मैं बना कर दूँगा। तो आइए आज के वचन में हम जाएंगे। बहुत महत्वपूर्ण शिक्षा है, समझ लीजिएगा इस बात को कि प्रभु यीशु मसीह क्या समझाना चाहते हैं हमको। यहाँ लिखते हैं वो कि सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है। सबसे पहले जानने की जरूरत है दाखलता किसे कहते हैं। दाख मतलब अंगूर और लता मतलब बेल, ठीक है। बेल, बेल जो होती है, लता जिसे कहते हैं, वो <clears throat> जब किसी चीज़ के ऊपर चढ़ती है, जैसे कि आप कहीं जा रहे होंगे, ट्रेन पर जाइए आप, ट्रेन में जाइए आप, तो आप देखिए दोनों तरफ इर्द गिर्द बहुत सारे बेल होती हैं, लताएं होती हैं जो बढ़ती चली जाती हैं, बढ़ती चली जाती हैं। तार हो और चाहे रस्सियाँ हों या वैसे भी हम कहीं पर भी हम देख सकते हैं। तो वो क्या करती हैं, बेल जो है वो ऐसे लिपटते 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 क्या कर देती है, वो पूरे तार को या रस्सी को ढक लेती है, यानी कि उसके अस्तित्व को छुपा लेती है और सिर्फ क्या दिखता है, सिर्फ वो बेल दिखती है। ऐसा ही हमारा परमेश्वर है। लिखा है सच्ची दाखलता मैं हूँ। मैं, यीशु मसीह क्या कहते हैं, सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है। ध्यान से सुनिएगा, अब सारी बात बहुत अच्छी तरह से मैं समझाना चाहता हूँ आपको। दूसरे पद पर आज हम विचार कर रहे हैं। लिखा है जो डाली मुझ में है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है, और जो फलती है उसे वो छांटता है ताकि वो और फले। एक किसान, एक माली क्या करता है, आपने देखा होगा गार्डन में माली के पास बड़ी सी कैंची होती है और वो ऐसे खट खट करके क्या करता है, छटाई करता है पेड़ों की, और वो बहुत अच्छा खूबसूरत शेप उनको देता है, पा-, पार्क में। तो <clears throat> वही काम किसका है? परमेश्वर का है। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि सच्ची दाखलता तो, तो मैं हूँ, तो हमें उसके अंदर जुड़ जाना है, हमें यीशु मसीह के अंदर, क्योंकि पांच आयत में आकर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो। अपने हाथों को उठाकर बोलिए यीशु मसीह दाखलता है और मैं डाली हूँ। कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि यीशु मेरी दाखलता है और मैं उसकी डाली हूँ और मैं उसकी फलवंत डाली हूँ। Praise the Lord. तो लिखा है मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो, हम डालियाँ हैं, जो मुझ में बना रहता है। बना रहना मतलब बने रहने का मतलब नहीं लिखा बने रहो ना, बने रहना, बनना अलग चीज़ है। यानी कि आए और चले गए, आए और चले गए, प्रार्थना की चले गए, काम निकला चले गए, मतलब निकला चले गए, मुसीबत में आए तो आ गए, सब कुछ ठीक हो गया तो चले गए, नहीं, बने रहना। अच्छे दिन हो, बुरे दिन हो, बीमार हो, खुशी में हो, आनंद में हो, दुख में हो, कैसी भी परिस्थिति में हो, हम परमेश्वर से जुड़े रहें। जब हम उससे जुड़े रहेंगे तभी तो वो हमें फलवंत करेगा। यहाँ पर यीशु मसीह यही कह रहे हैं पांच पद में कि मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो, जो मुझ में बना रहता है। बना रहने का मतलब है जैसा प्रेम आज हम प्रभु यीशु मसीह से कर रहे हैं प्रॉब्लम के समय, अशांति के समय, चिंताओं के समय, वैसा ही प्रेम हम तब भी करें जब हम खुश हों, जब हम आनंदित हों, जब हम बिना चिंता के अपने जीवन को जी रहे हों, हम तब भी प्रभु से ऐसा ही प्रेम करें। जैसा प्रेम हम आज कर रहे हैं प्रभु से, वैसा ही प्रेम हम एक साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद, पचास साल बाद भी हमारा प्रेम ऐसा ही बना रहे। होशे नबी की पुस्तक में एक वचन लिखा है, छः अध्याय और उसका छः पद। देखिए मैं पढ़कर बताता हूँ आपको। होशे नबी की पुस्तक छः अध्याय और उसका छः पद, यह लिखा है, क्योंकि मैं बलिदान से नहीं स्थिर प्रेम ही से प्रसन्न होता हूँ और होम बलियों से अधिक ये चाहता हूँ कि लोग परमेश्वर का ज्ञान रखें। लिखा है कि मैं बलिदान से प्रसन्न नहीं होता कि तुम अपने को काट लो, छांट लो, अपने आप को एक टांग पर खड़े हो जाओ या पहाड़ों पर चले जाओ। ये बलिदान नहीं चाहता प्रभु, ये नहीं चाहता प्रभु। क्या चाहता है? स्थिर प्रेम बना रहा है प्रेम। आज जैसा प्रेम है, एक साल बाद, दस साल बाद, तीस साल बाद, पचास साल बाद भी वैसा ही प्रेम प्रभु से हमारा बना रहे। ऐसे प्रेम से प्रभु क्या होता है? प्रसन्न होता है। लिखा है क्योंकि मैं बलिदान से नहीं स्थिर प्रेम ही से प्रसन्न होता हूँ। परमेश्वर स्थिर प्रेम से, यानी कि आज जब हम प्रॉब्लम में आ गए तो हम प्रभु के पास आ गए, और जब प्रॉब्लम ख़त्म हो गई तो हम फिर से अपनी वही ज़िंदगी जीने लगे, फिर से उसी रास्ते पर चलने लगे जहाँ पर हम चल रहे थे। जब प्रॉब्लम आई तो हमें बताया गया किसी ने कि भाई प्रार्थना करो तभी तो ठीक होगे, प्रभु के पास आओ तभी तो प्रभु दूर करेगा ये सारे दुख दर्द, और हम आ जाते हैं फिर। लेकिन जब सब कुछ ठीक हो जाता है फिर हम भूल जाते हैं। ऐसा प्रभु नहीं चाहता। प्रभु चाहता है कि हम बने रहें। तो यीशु मसीह वहाँ पर इसी बात को कह रहे हैं यूहन्ना पंद्रह अध्याय के पाँच पद में।
वो कहते हैं कि मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो, जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल फलता है, क्योंकि मुझसे अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते। तो एक डाली, आप पेड़ देख लीजिए, पार्क में देख लीजिए, अपने आंगन में देख लीजिए, कहीं पर भी पेड़ देख लीजिए, जो पेड़ में जो एक डाली लगी रहती है वही हरी भरी रहती है, उसी में ही फूल आते हैं, उसी में ही फल आते हैं, उसी में ही फल आते हैं। लेकिन अगर डाली आंधी से, बारिश से टूट जाती है, गिर जाती है, झुक जाती है, उसे थोड़े दिनों बाद वो सूख जाती है, या माली या किसान उसे काट कर अगर फेंक दे तो क्या होता है, वो सूख जाएगी। वही बात यीशु मसीह यहाँ पर स्पष्ट कर रहे हैं कि मैं हरी भरी एक डाली हूँ, मैं हरा भरा एक पेड़ हूँ, मुझसे जुड़े रहो, तुम्हारे सारे काम बनते चले जाएंगे। मुझ में बने रहो, तुम फलवंत होते चले जाओगे, तुम अत्यंत फलवंत होगे। क्योंकि सात आयत में प्रभु आके ये कहते हैं कि तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहे, तो जो चाहे मांगो वह तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ। बने रहने की बात प्रभु यीशु मसीह कहते हैं। अब आते हैं दो पद पे। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको आज समझाना चाहता हूँ। लिखा है जो डाली मुझ में है और नहीं फलती। यीशु मसीह तो कह रहे हैं मुझ में बने रहो, और बहुत से लोग बने भी रहते हैं, लेकिन क्या करते हैं, अलग व्यवहार, अलग परिस्थिति, अलग चाल चलन, अलग सोच, अलग विचार। जुड़े तो हैं, आ, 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 आकर बैठे हैं चर्च में, लेकिन ध्यान कहीं और है। किसी को देख रहे हैं, किसी आने जाने वाले को देख रहे हैं, बच्चों पर ध्यान है, माइंड कहीं और चल रहा है, या फ़ोन में लगे हैं, व्हाट्सएप को देख रहे हैं, फेसबुक खोलकर लगे हुए हैं। तो वो, वो बने रहना बने रहना नहीं होता। बने रहने का अर्थ है कि जब हम प्रभु में बने हैं तो हमारा ध्यान सिर्फ प्रभु पर हो, हमारा ध्यान सिर्फ प्रभु पर हो। आइए, प्रेज द लॉर्ड. तो आइए वापस आते हैं जल्दी से दूसरे पद पर, पंद्रह अध्याय यूहन्ना और इसका दूसरा पद। यहाँ लिखा है कि जो डाली मुझ में है और नहीं फलती। फल लाना ज़रूरी है। अगर हम प्रभु में हैं तो हमारा फलवंत होना बहुत ज़रूरी है। फल किसे कहते हैं? फल कहते हैं आत्माओं को जीत कर लाना। हमने कितने लोगों को वचन सुना दिया, हमने कितने लोगों, हम कितने लोगों को विश्वास में लेकर आए, कौन लोग हैं जो ये हमारे द्वारा यीशु मसीह को जान सके। इसे कहते हैं फल लाना। तो लिखा है कि जो डाली मुझ में और नहीं फलती उसे वो काट डालता है। उसे वो लोग नहीं चाहिए जो काम नहीं कर रहे। वचन में लिखा है जो काम ना करे वो खाने भी ना पाए। तो लिखा है जो डाली मुझ में है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है। और दूसरा हिस्सा देखिए, और जो फलती है उसे वो छांटता है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसे ध्यान से सुनिएगा। अगर ये चीज़ आपके जीवन में है तो आप प्रभु यीशु में बने हुए हैं।
ये क्या बात है? यहाँ लिखा है जो फलती है उसे वो छांटता है ताकि और फले। छटाई का मतलब है छोटे छोटे से दुख, छोटी छोटी सी परेशानियां, छोटी छोटी सी चिंताएं हमारे जीवन में आना, क्योंकि प्रभु ऐसा करके हमें बताना चाहता है कि मैं तुम्हारा पिता हूं, मुझे स्मरण रखो, मुझे याद रखो। ये छटाई होती है। ये छोटे छोटे से दुख जो हमारे जीवन में आते हैं, बुखार हो गया या कहीं पर गिर गए या छोटा सा नुकसान हो गया कोई, या कोई सी भी ऐसी घटना हमारे जीवन में हो गई या जिसने थोड़ी देर के लिए हमें विचलित किया, लेकिन फिर हम विश्वास में खड़े हो गए। आपने बाज़ार में देखा होगा एक खिलौना आता है जिसे कहते हैं हिट मी, उसके नाक पर लिखा होता है हिट मी, और वो हवा भरा होता है, नीचे उसका बेस बहुत सॉलिड होता है और वो ऐसे खड़ा रहता है सीधा, उसको कितनी भी ज़ोर से घूंसा मारो वो थोड़ी देर ऐसे हिलेगा फिर सीधा खड़ा हो जाएगा। कितनी भी ज़ोर से मार लो, चाहे डंडे से मार लो खींच के, चाहे घूंसा मार लो, चाहे उसको जितने मर्जी धक्का दे दो, वो थोड़ा सा ऐसे हिलेगा फिर ऐसे खड़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका बेस जो है वो बहुत सॉलिड है, वो मजबूत है, वो उसे गिरने नहीं देता। तो हमारा बेस कौन होना चाहिए? प्रभु यीशु मसीह। आंधी आए, तूफान आए, मुसीबतें आए, परेशानियां आए, कुछ भी होता रहे, हम थोड़ा सा हिलेंगे तो सही, थोड़ा सा विचलित तो होंगे, थोड़ा परेशान तो होंगे, लेकिन फिर हम मजबूती से विश्वास में खड़े रहेंगे, क्योंकि हमारा बेस जो है वो बहुत सॉलिड है, हमारा बेस जो है बहुत मजबूत है, और वो बेस है प्रभु यीशु मसीह जिसमें हम जुड़े हुए हैं। क्योंकि जो डाली यीशु मसीह में है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है, और जो फलती है उसे वो छांटता है, छटाई करता है। जैसे मैंने आपको बताया कि किसान क्या करता है, माली, उसके पास कै-, कैंची होती है बड़ी सी, ऐसे उसे काट काट के पेड़ों को अच्छा शेप देता है, सुंदर बनाता है। लेकिन वो दुख तो आता है पेड़ में से, जब कटते हैं वो उसकी डालियाँ छोटी छोटी सी कट जाती हैं इधर उधर से, तो वो है छोटे छोटे से दुख हमारे जीवन में जो आते हैं, वो हमें सिखाना चाहते हैं कि हमें सही रीति से प्रभु में चलना है। यीशु मसीह यहाँ कहते हैं कि जो फलती है उसे वो छांटता है ताकि और फले। हमें फलवंत करना चाहता है प्रभु, इसीलिए ये छोटे-छोटे दुख हमारे जीवन में वो डालता है। तो इन दुखों से विचलित ना हो, ये ना कहें बड़बड़ाने कुड़कुड़ाने ना लगे कि हम तो प्रभु प्रभु करते रहते हैं, हम तो इतनी प्रार्थनाएं करते हैं, हम तो, अ, रेगुलर चर्च भी जाते हैं, रेगुलर, रेगुलर हम अपना दसमांश भी देते हैं, हम सारी एक्टिविटीज़ में भाग लेते हैं, फिर भी ये दुख बार बार क्यों हमारे जीवन में आ जाते हैं, क्यों आते हैं? आइए मैं आपको बताता हूँ। इब्रानियों की पत्री बारह अध्याय छह पद लिखा है, क्योंकि प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना भी करता है, और जिसे पुत्र बना लेता है उसे कोड़े भी लगाता है। क्या आपने कभी अपने बच्चों को मारा नहीं, पिटाई नहीं की? क्या आपने अभी कभी अपने बच्चों को डांटा नहीं कोई गलत काम करते हुए? अगर नहीं डांट रहे हैं तो आप उसके दुश्मन हैं। डांटिए, पिटाई कीजिए ताकि वो सुधर जाए, नहीं तो बड़े होकर वो बहुत परेशानी देंगे, बहुत प्रॉब्लम खड़ी कर देंगे। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है, इब्रानियों की पत्री बारह अध्याय छः आयत में लिखा है, क्योंकि प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना भी करता है, और जिसे पुत्र बना लेता है उसे कोड़े भी लगाता है।
और लिखा है, तुम दुख को ताड़ना समझकर सह लो, परमेश्वर पुत्र जानकर तुम्हारे साथ बर्ताव करता है। वह कौन सा पुत्र है जिसकी ताड़ना पिता नहीं करता? परमेश्वर हमें पुत्र बनाकर, अपनी संतान बनाकर हमारे साथ व्यवहार करता है, हमें डांटता है, फटकारता है, ताड़ना देता है, पिटाई करता है, ताकि हम सीधे रास्ते पर चलें, ताकि हम सीधे रास्ते पर चलें। जैसे एक चरवाहा एक भेड़ जरा सी मुड़ जाती है इधर उधर, वो उसको सोंटे से खींच कर लाता है, वो फिर से उस भीड़ में चलने लगती है। ऐसी हमारा परमेश्वर है। वो एक किसान है, वो क्या करता है, वो छटाई करता है ताकि हम फलवंत हों। तो फलवंत होने के लिए हमें छटाई में हिस्सा, हिस्सेदार बनना है, हमारी छटाई हो। परमेश्वर हमें छोटे-छोटे से दुख देकर हमें बिल्कुल खरा सोना बनाना चाहता है, ताकि हम बिल्कुल शुद्ध पवित्र होकर परमेश्वर के सामने खड़े रह सकें। क्योंकि सोने को जब तक आग में नहीं डाला जाता वो तपता नहीं है, वो खरा नहीं निकलता। उसको पहचाना जाता है आग में डालकर कि वो सोना है या नकली है। तो ये छोटी सी आग हमारे जीवन में डाली जाती है, ये छोटी सी छटाई हमारी की जाती है ताकि हम सही रास्ते पर चलते रहें, प्रभु के सम्मुख बने रहें। उसमें उस, अ, हमारी जो, अ, पेड़ है, हम, हम डाली की तरह उसमें जुड़े रहें। और वो कौन है? वह है प्रभु यीशु मसीह। हम उसमें बने रहेंगे, वो हम में बना रहेगा, तो हम बहुत सफल रहेंगे। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा मैं आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए, और ये बात ज़रूर लिखिएगा कि प्रभु मेरा जो है वो, अ, दाखलता है, मैं उसकी डाली हूँ, मैं उसमें बना रहूँगा, मैं उसमें बनी रहूँगी ताकि मैं फलवंत हो सकूँ। मैं उसकी ताड़ना को सह लूँगी, मैं उसकी ताड़ना को सह लूँगा। Praise the Lord. परमेश्वर का धन्यवाद हो। मैं गुजारिश करता हूँ कि इस संदेश को आप शेयर कीजिए, आगे पहुँचाइए ताकि बहुत से लोग इन बातों को जान सकें। आ, आज का सवाल है ट्रू पर्ल्स में कि वो कौन से दो लोग हैं जिन्हें परमेश्वर ने कनान देश में भेजने का वायदा किया। Praise the Lord. मैं मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की, और इन दोनों बहनों से प्रार्थना ज़रूर करवाते रहिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पर हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह से आपका जो आप ये संदेश हैं प्रतिदिन के, वो आपके पास बिना व्यवधान के पहुँचे। बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि वीडियो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और प्रभु यीशु मसीह में बने रहिए। Praise the Lord.